हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Gujarat metro rail corporation limited के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि ITI_maintainer fitter post के लिए है। और ये क्वेश्चंस 100 प्लस रहने वाला है, जिसमें आपको जो फिगर है वो इंक्लूड रहने वाला है। और अगर आपको आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो आप, आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सरफेस प्लेट किस धातु की बनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फाइन ग्रेन कास्ट आयरन की बनाई जाती है, यानी कि जो सरफेस प्लेट है वो फाइन ग्रेन कास्ट आयरन की बनी होती है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि यह प्रायः वर्गाकार या आयताकार आकार की बनी होती है, यानी कि जो सरफेस प्लेट है इसका आकार कौन-कौन से आकार का होता है, तो ये वर्गाकार और आयताकार दोनों में पाया जाता है। नेक्स्ट है, इसका प्रयोग जॉब की सरफेस को चेक करने के लिए किया जाता है, यानी जो सरफेस प्लेट है इसका प्रयोग किस लिए करते हैं, तो जो जॉब होता है उसके सरफेस को चेक करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है question number second, double cut file का प्रयोग किस पर फाइलिंग के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टील, यानी कि जो डबल कट जो फाइल है इसका प्रयोग करते हैं किस पर फाइलिंग के लिए, तो स्टील पर फाइलिंग के लिए इसका प्रयोग करते हैं। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि इसका प्रयोग प्रायः साधारण कार्यों के लिए किया जाता है। नेक्स्ट, यह हार्ड मेटल को तेज़ी से काटता है, और इस पॉइंट को आप अच्छे से याद रख लें, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कीवे काटने वाली चीजल कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैप चीजल, यानी जो कैप चीजल होता है वो कीवे काटने वाली चीजल है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो चीजल होता है वो प्रायः एच सी एस यानी कि हाई कार्बन स्टील की बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, मार्किंग के दौरान किसके द्वारा रेफरेंस उपलब्ध होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्किंग ऑफ टेबल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, angle plate कितने ग्रेड में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक दो ग्रेड में पाई जाती है, यानी कि एक ग्रेड में भी पाई जाती है और दो, दो ग्रेड में भी पाई जाती है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि एंगल प्लेट जो होता है वो 90 डिग्री का होता है, और ये जो एंगल प्लेट होता है ये कास्ट आयरन का बना होता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस स्क्राइबर को वर्नियर हाइट गेज के साथ प्रयोग में लाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑफसेट स्क्राइबर का, यानी कि जो ऑफसेट स्क्राइबर है इसका जो प्रयोग है वो किसके साथ लाया जाता है? तो ये वर्नियर हाइट गेज के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि स्क्राइबर एक तेज धार वाला औजार औजार है जिसका प्रयोग मार्किंग करते समय लाइन खींचने के लिए किया जाता है। किसका? तो स्क्राइबर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है question number seven, parallel block का प्रयोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हॉरिजॉन्टल जो है सेटिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है question number eight, surface gauge को भी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्क्राइबिंग ब्लॉक कहते हैं, यानी कि जो सरफेस गेज है इसका एक और नाम क्या है? तो स्क्राइबिंग ब्लॉक इसका नाम है। अगला क्वेश्चन है question number nine, lathe machine पर सेंटर निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सरफेस गेज का प्रयोग किया जाता है। जो लेथ मशीन होता है उस पर सेंटर निकालने के लिए हम सरफेस गेज का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, ड्रिल करने से पहले किस पंच का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेंटर पंच का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जब हम ड्रिल करते हैं उससे पहले हम सेंटर पंच का प्रयोग करते हैं। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि सेंटर पंच जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। नेक्स्ट जो डॉट पंच होता है वो 60 डिग्री का होता है। अगला तो अगला है प्रिक पंच, जो प्रिक पंच होता है वो 30 डिग्री का होता है। नेक्स्ट जो ऑटोमेटिक जो पंच होता है वो 60 डिग्री का भी होता है और 90 डिग्री का भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, V block B grade की लंबाई होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 300 mm की होती है इसकी लंबाई। जो भी ब्लॉक जो होता है उसका जो बी ग्रेड की जो लंबाई होती है वो 300 mm की होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसी गोल जॉब पर ड्रिलिंग करने के लिए प्रयोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भी ब्लॉक का प्रयोग करते हैं, यानी कि कोई भी जो गोल जॉब होता है उस पर ड्रिलिंग करने के लिए हम भी ब्लॉक का प्रयोग करते हैं। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि भी ब्लॉक का जो शीर्ष कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। अगला क्वेश्चन है question number thirteen, combination set का प्रयोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोण मापने के लिए भी करते हैं, यानी जो कॉम्बिनेशन सेट है इसका प्रयोग हम कोण मापने के लिए भी करते हैं, गहराई को मापने के लिए भी करते हैं और सेंटर को निकालने के लिए भी करते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, एसआई यूनिट के अनुसार लंबाई की जो बेसिक जो यूनिट है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मीटर, यानी कि जो लंबाई की, यानी कि एसआई यूनिट में जो लंबाई की जो बेसिक यूनिट है वो क्या है? तो वो मीटर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, वाइस के हैंडल की धातु होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मृदु इस्पात की, यानी कि जो वाइस होता है उसका जो हैंडल होता है वो मृदु इस्पात का होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, वाइस के जॉ प्लेट की धातु होती है, यानी कि जो वाइस होता है उसका जो जॉ, जॉ प्लेट होता है वो किस धातु का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टूल स्टील, यानी कि जो वाइस होता है उसका जो जॉ प्लेट होता है वो टूल स्टील का बना होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, लकड़ी से बने हैमर को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैलेट हैमर, यानी कि हैमर, यानी कि जो, जो लकड़ी से बना हुआ जो हैमर होता है उसे मैलेट हैमर कह, कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, रिविटिंग या चिपिंग के लिए प्रयोग हैमर, यानी कि आपको ये बताना है रिविटिंग या फिर चिपिंग जो होता है वो किस है, कौन से हैमर का प्रयोग किया जाता है रिविटिंग या चिपिंग करने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉल पेन हैमर का प्रयोग किया जाता है रिविटिंग या चिपिंग के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, हैमरिंग करते समय हैमर को उसके अंतिम सिरे से कितना छोड़कर पकड़ना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 से 30 एम एम छोड़कर पकड़ना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, हैमर के आई होल का आकार होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडाकार होता है। और ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, स्क्रू ड्राइवर के ब्लेड को किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्ड एंड टेम्पर, यानी कि जो स्क्रू ड्राइवर होता है उसका जो ब्लेड होता है उसको हार्ड व टेम्पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, चीजल किस मटेरियल का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एच सी एस, यानी कि हाई कार्बन स्टील का बना होता है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, वर्कशॉप में साधारण कार्यों के लिए यानी कि साधारण कार्य के लिए प्रयोग चीजल, यानी कि वर्कशॉप में साधारण कार्य के लिए हम किस चीजल का प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लैट चीजल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, बियरिंग के अंदर तेल की नलिए काटने में प्रयोग चीजल, यानी कि बियरिंग के अंदर जो हम तेल की नलिए को काटते हैं उसमें किस चीजल का प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाफ राउंड नोज चीजल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, जिंक के लिए फ्लैट चीजल का कटिंग जो एंगल होता है वो कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 35 डिग्री का होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, लेथ बेड कौन सा लोड सहन करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेनेसाइल, यानी कि जो लेथ बेड होता है वो टेनेसाइल लोड को सहन करता है। और ये जो लेथ मशीन है इसका दूसरा और एक और क्या नाम है? तो इसको खराद के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, लाइव सेंटर जॉब के साथ क्या करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घूमता है, यानी कि जो लाइव सेंटर है वो जॉब के साथ घूमता है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि लाइव सेंटर के नोज का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, किस प्रकार की छड़ को पकड़ने के लिए कौन सी युक्ति प्रयोग में लाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोलिट चक जो है, कोलिट चक जो है प्रयोग में लाई जाती है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, जैसे जो कोलिट जो चक होता है वो एलॉय स्टील का बना होता है। कोलिट चक से वस्तु को पकड़ने पर उस पर कोई निशान नहीं बनता है। इस पॉइंट को आप अच्छे से समझ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, लेथ की लीड स्क्रू में कौन से थ्रेड बने होते हैं? यानी कि आपको ये बताना है कि जो लेथ की जो लीड स्क्रू होता है उसमें कौन से थ्रेड बने होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एकमी थ्रेड जो है ये बने होते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे जो एकमी थ्रेड का जो कोण होता है वो 29 डिग्री का होता है। नेक्स्ट जो नकल थ्रेड होता है इसका जो कोण होता है वो 30 डिग्री का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, सेंटर ड्रिल का एक और नाम क्या है? यानी कि आपको ये बताना है जो सेंटर ड्रिल है इसको एक और किस नाम से जानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉम्बिनेशन ड्रिल बीट के नाम से भी जानते हैं।
अगला क्वेश्चन है question number thirty one, mass production कार्य के लिए कौन सी लेथ प्रयोग में लाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेरेट लेथ प्रयोग में लाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कौन से ऑपरेशन को करते समय कैरेज को लॉक कर दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फेसिंग, यानी कि फेसिंग वो ऑपरेशन है जिसको करते समय हम कैरेज को लॉक कर देते हैं। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि कैरेज की सहायता से टूल को फीड दिया जाता है तथा कैरेज की सहायता से टेपर टर्निंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, ball bearing में रोलिंग एलिमेंट है, यानी कि आपको ये बताना है कि जो बॉल बियरिंग है इसमें जो रोलिंग एलिमेंट है वो क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉल, इसका जो रोलिंग एलिमेंट है वो बॉल है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि बॉल बियरिंग में जो घर्षण है वो कम होता है। अगला क्वेश्चन है question number thirty four, flat आकार के बियरिंग किसके बनाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि फ्लैट शेप बियरिंग को स्लाइडिंग बियरिंग या गाइड बियरिंग भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, लेथ का बेड किस धातु का बना होता है? यानी कि जो लेथ का जो बेड होता है वो किस धातु का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कास्ट आयरन का बना होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, लेथ के किस भाग में ड्रिल को पकड़ा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेल स्टॉक में, यानी कि जो टेल स्टॉक का जो भाग होता है उसमें हम ड्रिल को पकड़ते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि इसे लूज हेड स्टॉक भी कहते हैं। किसे? तो जो टेल स्टॉक होता है उसे हम लूज हेड स्टॉक भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven, slip gauge piece में बने होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयताकार पीस में बने होते हैं, यानी कि जो स्लिप गेज होता है वो आयताकार पीस में बना होता है। और ये जो स्लिप गेज है इसका एक और क्या नाम है? तो इसे गेज ब्लॉक के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है question number thirty eight, slip gauge से बनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च क्वालिटी की स्टील, यानी कि स्लिप गेज उच्च क्वालिटी की स्टील से बनाया जाता है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि स्लिप गेज जो है वो क्रोमियम स्टील, टंगस्टन कार्बाइड के बने होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, चीजल को लगभग कितने एम एम की लंबाई तक ठंडा किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 20 से 25 एम एम तक के लंबाई तक इसे क्या किया जाता है? तो ठंडा किया जाता है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। जैसे कि जो चीजल है उसके बारे में देखते हैं। चीजल एक प्रकार का कटिंग टूल है। नेक्स्ट, इसके द्वारा कटा हुआ भाग अधिक शुद्ध नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, लो कार्बन स्टील के पास की सरफेस को हार्ड करने के लिए क्या प्रक्रिया की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केस हार्डनिंग की प्रक्रिया की जाती है। Question number 41, oxygen gas का गैस दाब होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 120 से 150 केजी होता है। Next question, question number 42, pencil बनाने में प्रयुक्त कार्बन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट, यानी कि जो पेंसिल होता है वो ग्रेफाइट का बना होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, किसका प्रयोग धातु की सतह का समतल बनाने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लैटर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का तापमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 3300 डिग्री सेल्सियस होता है। किसका? तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का तापमान। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। जैसे कि ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का प्रयोग सबसे कम होता है क्योंकि ऑक्सीजन अधिक होने के कारण वेल्डिंग में ऑक्सीजन प्रवेश कर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, वेल्डिंग करते समय रॉड का वेल्ड रेखा से उचित कोण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 60 डिग्री से 70 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, फ्लेम जलाने के लिए पहले छोड़ते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एसिटिलीन, यानी जो एसिटिलीन गैस को पहले छोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, दो प्लेटों के सिरों को एक दूसरे के ऊपर रखकर बनाया जाता है जिसे कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेप जोड़ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, अपर क्रिटिकल तापमान स्टील में किसकी मात्रा पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन की मात्रा पर निर्भर करता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, बड़े व्यास की शाफ्ट के लिए बियरिंग प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्प्लिट या सेल बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, बियरिंग बाहर निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बियरिंग पुल्लर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, दिया हुआ चित्र क्या दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बॉक्स स्पैनर को दर्शाता है। यानी कि आपको फिगर में देखकर बताना ये था कि ये किस चीज़ का फिगर है और क्या दर्शाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बॉक्स स्पैनर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, चित्र में दर्शाए गए वेल्डिंग जोड़ की पहचान करें। यानी कि आपको फिगर में देखकर बताना है ये कौन सा वेल्डिंग जोड़ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टी जोड़। ये कौन सा जोड़ है? तो ये टी जोड़ से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, निम्न चित्र में दिखाई गए वॉइस के ए पार्ट का नाम है। यानी कि ये वॉइस जो दिया गया है इसमें आपको ये जो ए वाला जो भाग है इस पार्ट का नाम आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि मूवेबल जॉ। यानी कि जो ये आप देख रहे हैं ये क्या है? तो ये मूवेबल जॉ दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, निम्न चित्र में दिखाई गए वॉइस का नाम है। यानी कि आपको ये बताना है ये कौन सा वॉइस का चित्र दिया गया है, यानी कौन सा वॉइस है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि हैंड वॉइस। ये कौन सा वॉइस है? तो ये हैंड वॉइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, चित्र में दिखाए गए कटिंग औजार का नाम बताएं। यानी कि आपको ये चित्र देखकर बताना है ये कौन सा कटिंग टूल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि पाइप कटर। ये कौन सा कटिंग औजार है? तो यह है पाइप कटर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, चित्र में दर्शाए गए टूल का नाम क्या है? यानी कि आपको ये चित्र देखकर बताना है इस टूल का क्या नाम है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि स्प्लिट डाई। ये कौन सा है? तो स्प्लिट डाई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, निम्न चित्र में बॉल पेन हैमर में भाग ए का नाम क्या है? यानी कि ये जो आप फिगर देख रहे हैं, ये बॉल पेन हैमर का फिगर दिया हुआ है, इसमें आपको ये इस वाले पार्ट का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि आई होल। इस वाले भाग को क्या बोलते हैं? तो इस वाले भाग को आई होल बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, निम्न चित्र में दर्शाए गए मार्किंग टूल का नाम। यानी कि आपको ये जो चित्र आपको देख रहे हैं, इस चित्र में आपको इस मार्किंग टूल का नाम बताना है, ये कौन सा मार्किंग टूल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हाइट गेज। ये कौन सा चित्र है, किसका चित्र है? तो ये हाइट गेज का चित्र दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, लेथ विनिर्देश जो एक्स मार्क किया गया है वह क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि केंद्र के बीच की लंबाई। यानी कि आपको ये जो एक्स जो दिया हुआ है इसके बारे में पूछ रहा है कि ये किस चीज़ को दर्शा रहा है, तो ये केंद्र के बीच की लंबाई को दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, खराद कैरेज में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? यानी कि ये जो एक्स है इसका नाम क्या है, इसके बारे में बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टूल पोस्ट। इस वाले भाग को क्या बोलते हैं? तो टूल पोस्ट बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, तीन जौ चक के एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बाहरी जौ। यानी कि आपको इस वाले भाग का नाम बताना था, इस एक्स वाले भाग का नाम बताना था, जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बाहरी जौ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, स्नेहन अनुसूची में एक्स के रूप में चिन्हित प्रतीक क्या है? यानी कि आपको इस वाले भाग का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि मासिक। तो फ्रेंड्स, ये जो जितने सारे क्वेश्चंस हैं ये सब एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है। एज it is ऐसे ही क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में दिखेगा, इसलिए इसे अच्छे से समझ लें और वीडियो को लास्ट तक देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, इस चित्र में क्लच का नाम क्या है? यानी कि ये जो फिगर आप देख रहे हैं क्लच का, इसमें आपको नाम बताना है ये कौन सा क्लच है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि डॉग क्लच। ये कौन सा है? तो डॉग क्लच है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, इस टूथ टाइप लॉक वाशर का नाम क्या है? यानी कि इस फिगर में आपको ये बताना है, ये जो टूथ टाइप, ये जो लॉक वाशर है, इसका नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि एक्सटर्नल टाइप। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, चित्र में दर्शाए गए नर्लिंग टूल होल्डर की पहचान करें। यानी कि आपको ये चित्र देखकर बताना है, ये जो नर्लिंग टूल होल्डर है इसकी पहचान करना है, ये कौन सा होल्डर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि यूनिवर्सल नर्लिंग टूल होल्डर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, चित्र में दर्शाए गए उपकरण को पहचानें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कॉम्बिनेशन सेट। ये कौन सा, किस चीज़ का चित्र दिया हुआ है? तो कॉम्बिनेशन सेट का चित्र दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, चित्र में दर्शाए गए उपकरण को पहचानें। यानी कि आपको ये फिगर देखकर पहचानना है ये कौन सा उपकरण दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंतरिक माइक्रोमीटर, यानी कि ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, चित्र में दर्शाए गए वेल्डिंग जोड़ की पहचान करें। यानी कि ये फिगर में आपको देखकर बताना है कि ये कौन सा वेल्डिंग जोड़ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि लैप जोड़। ये कौन सा जोड़ है? तो ये लैप जोड़ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, निम्न चित्र में दिखाई गए गियरिंग का नाम क्या है? यानी कि आपको ये जो गियर गियरिंग जो दिख रहा है इसका नाम आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि स्पर गियरिंग है। ये कौन सा है? तो स्पर गियरिंग है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70, इस क्लच का नाम क्या है? यानी कि फिगर में देखकर बताना ये कौन सा क्लच है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कोन क्लच। ये कौन सा क्लच है? तो ये कोन क्लच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, एक्स के रूप में चिन्हित स्प्रोकेट का नाम क्या है? यानी कि इस फिगर में आपको देखकर बताना है ये जो एक्स है इसका नाम आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि आइडियल।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, निम्न चित्र में दर्शाए गए मार्किंग टूल का क्या नाम है, यानी कि ये जो फिगर आपको देख के बताना है ये कौन सा मार्किंग टूल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि यूनिवर्सल सरफेस गेज। ये कौन सा गेज है? तो यूनिवर्सल सरफेस गेज है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73, निम्न चित्र में दर्शाए गए मैकेनिज्म में लेवल किए गए ए भाग का आपको नाम बताना है, यानी कि ये जो ए वाले भाग है इसका आपको नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि रैक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, निम्न चित्र में दर्शाए गए उपकरण का क्या नाम है, यानी कि आपको ये जो फिगर है इसका नाम बताना है, ये किस चीज़ का फिगर दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि स्क्रू पिच गेज। ये कौन सा है? तो स्क्रू पिच गेज का फिगर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, स्लिप गेज में यह क्रिया दर्शाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि रिंगिंग विधि। यानी स्लिप गेज जो है इसमें ये, ये जो चारों जो क्रिया जो दर्शा रही है ये किस चीज़ को दर्शा रही है? तो ये रिंगिंग विधि को दर्शा रही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, दिए गए चित्र में नॉट का नाम है, यानी कि आपको ये चित्र देखकर बताना है ये कौन सा नॉट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि स्क्वायर नट। ये कौन सा नट है? तो ये स्क्वायर नट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, चित्र में दर्शाया गया पंच का क्या नाम है, यानी कि आपको ये फिगर देखकर बताना है ये कौन सा पंच दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बेल पंच। ये कौन सा है? तो ये बेल पंच का फिगर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, चित्र में दर्शाए गए पंच का क्या नाम है, यानी कि अब आपको इस वाले पंच को देखकर बताना है ये कौन सा पंच है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि डॉट पंच। ये कौन सा, कौन सा पंच है? तो ये डॉट पंच है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, निम्न चित्र में दर्शाए गए आउटसाइड माइक्रोमीटर में लेबल किए गए ए भाग का नाम क्या है, यानी कि आपको इस वाले फिगर में आपको इस वाले ए वाले भाग का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि थिम्बल।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, चित्र में दर्शाया गया भाग ए का क्या नाम है? यानी कि इस वाले फिगर में आपको इस वाले ए वाले भाग का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि डाई होल। इस वाले इस वाले भाग का क्या नाम है? तो इसे डाई होल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, चित्र में एंगल प्लेट दिखाई गई है, इसमें भाग ए का नाम आपको बताना है। यानी कि इस वाले फिगर में ये जो एंगल प्लेट है, इस वाले फिगर में आपको ये जो ए वाला भाग है इसका आपको नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि रीब बोलते हैं इसे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, चित्र में दिखाए गए आपको नट ए का पहचान करना है। यानी कि ये जो फिगर आपको दिख रहा है इसमें आपको ये बताना है ये कौन सा नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि हेक्सागोनल नट। ये कौन सा नट है? तो हेक्सागोनल नट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, चित्र में दिखाए गए नट बी का पहचान करना है। यानी कि इस वाले फिगर में आपको ये वाला जो नट जो दिया हुआ है इसको देखकर बताना है ये कौन सा नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि विंग नट। ये कौन सा नट है? तो ये विंग नट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, चित्र में दिखाए गए नट सी का पहचान करें। यानी कि आपको इस वाले फिगर में देखकर बताना है ये कौन सा नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि डोम्प कैप नट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, चित्र में दिखाए गए नट डी का पहचान करें। यानी कि अब आपको इस वाले नट को देखकर बताना है ये कौन सा नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि स्क्वायर नट। तो ये कौन सा नट है? ये स्क्वायर नट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, चित्र में दिखाए गए नट ई की पहचान करें। यानी कि अब आपको इस वाले फिगर में देखकर बताना है ये कौन सा नट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि सेल्फ लॉकिंग नट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, दिखाए गए डेप्थ माइक्रोमीटर के चित्र में ए क्या दर्शाता है? यानी कि ये जो फिगर जो दिया हुआ है, ये डेप्थ माइक्रोमीटर का फिगर दिया हुआ है, इसमें आपको ये जो ए वाला भाग है इसका आपको नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि रैचिट स्टॉप कहते हैं इसे।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88, दिखाए गए डेप्थ माइक्रोमीटर के चित्र में बी क्या दर्शाता है? यानी कि अब आपको इस वाले डेप्थ माइक्रोमीटर में ये जो बी है इस वाले भाग का नाम आपको बताना है, ये किस चीज़ को दर्शा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि थिम्बल, यानी कि जो बी है वो थिम्बल को दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। अब आपको ये जो डेप्थ माइक्रोमीटर है इसमें आपको सी वाले का नाम बताना है, इसकी जो सी है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बैरल स्केल को दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, दिखाई गए डेप्थ माइक्रोमीटर के चित्र में डी क्या दर्शाता है? यानी कि जो इसी आपको डेप्थ माइक्रोमीटर में बताना है ये जो डी है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बेस को दर्शा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, दिखाए गए डेप्थ माइक्रोमीटर के चित्र में ई क्या दर्शाता है? यानी कि अब आपको इस डेप्थ माइक्रोमीटर में बताना है ये जो ई है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये डेप्थ रॉड को दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, चित्र में दिखाए गए बेल्ट ड्राइव में भाग ए कौन सी पुल्ली है? यानी कि अब आपको बताना है ये जो चित्र है इसमें अब ये जो ए है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है, इसके बारे में आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जॉकी पुली। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, निम्न चित्र में दिखाए गए ए का नाम है। यानी कि इस फाइल में आपको बताना है ये जो ए जो है ये क्या है, यानी कि इसका ए वाले भाग का क्या नाम है इस फाइल में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि टैंक, यानी कि इस वाले भाग को टैंक बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, अब आपको इस फाइल में इस बी वाला जो है इस भाग का नाम बताना है, इस बी वाले भाग का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कंधा, यानी कि शोल्डर, यानी कि इस वाले भाग को क्या बोलते हैं तो शोल्डर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, निम्न चित्र में दिखाए गए सी का नाम है। यानी कि अब आपको इस फाइल में आपको बताना है ये जो सी जो है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ये एज को दर्शा रहा है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, निम्न चित्र में दिखाए गए डी का नाम आपको बताना है, यानी कि ये जो फाइल है इसमें आपको ये जो डी है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है उसका आपको नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि फेस को दर्शा रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, निम्न चित्र में दिखाए गए ई का नाम आपको बताना है, यानी कि इस फाइल में ये जो ई है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है इसके बारे में आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ये पॉइंट को दर्शा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, निम्न चित्र में दर्शाए गए मार्किंग टूल का नाम आपको बताना है, यानी कि ये जो फिगर में किस चीज़ का कौन सा मार्किंग टूल है इसके बारे में आपको इसका नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि एडजस्टेबल स्क्राइबर है। ये क्या है? तो एडजस्टेबल स्क्राइबर का चित्र दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, चित्र में दर्शाए गए बॉल पेन हैमर में लेबल किए गए ए भाग का क्या नाम है, यानी कि ये जो बॉल पेन हैमर है इसमें ये जो ए है ये किस चीज़ को दर्शा रहा है इसका नाम आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पेन को दर्शा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100, निम्न चित्र में लेबल किए गए गेज का क्या नाम है, यानी कि ये जो फिगर में ये किस चीज़ का जो गेज दिया है इसका ये किस चीज़ का गेज है इसका आपको नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि प्लग गेज। ये कौन सा गेज है? तो ये प्लग गेज है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और अगर आप इस वीडियो का pdf चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.